हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Apna Guruji पे। मैं आपका दोस्त सुजीत पॉल आपको Physics साथ मोहब्बत करवाने। If you want to learn physics in a simple way then बने रहिए मेरे साथ Apna Guruji पे। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले class 12 Physics के बारे में, electric current chapter. Previous class में हमने बात किया था drift Velocity के बारे में, तो आज के क्लास में हम लोग करने वाले हैं the relationship between relationship between electric current and drift velocity. तो आज का जो वीडियो रहेगा उस वीडियो में क्या करेंगे हम लोग, electric current and drift velocity का जो रिलेशन है उसके बारे में बताएंगे। तो हमको पहले से drift Velocity का जो एक्सप्रेशन है वो हमको पता है, drift Velocity का एक्सप्रेशन क्या है। तो drift Velocity का एक्सप्रेशन हमारे प्रीवियस वीडियो था वहाँ से आया था V D equals to E E tau by M. यहाँ पे ई क्या है, यहाँ पे चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, ई क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड है, टाउ क्या है रिलैक्सेशन टाइम और एम क्या है मास है। तो ये जो रिलेशन है ये हमको पहले से पता है वी डी का एक्सप्रेशन क्या है। आज हम लोग क्या करेंगे, करंट का साथ उसका रिलेशन निकालेंगे। तो हमको करंट का एक्सप्रेशन क्या पता है, I equals to Q by T, कितना चार्जेस कितना टाइम के अंदर फ्लो करता है, that is your amount of current, intensity of current. अब हम लोग उसको रिलेशन फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, कंडक्टर बना दिए। यहाँ पे एक हमने कंडक्टर ले लिया, ये मेरा एक कंडक्टर है। इस कंडक्टर को मैं यहाँ पे सोर्स प्रोवाइड कर दिया। अब यहाँ पे करंट फ्लो हो रहा है, I amount of current flow होगा। अभी जो कंडक्टर है, इस कंडक्टर का जो लेंथ क्या है, एल लेंथ है। इस कंडक्टर का लेंथ क्या है, एल है, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना है, एल है, ए है। अब इस कंडक्टर में मैं क्या किया, एक इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप होगा जिसकी वजह वी के वजह से, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इधर रहेगा और इलेक्ट्रॉन का जो drift Velocity है वो इसी डायरेक्शन में रहेगा। ओके, तो हम लोग यहाँ पे कंसिडर किए हैं जो कंडक्टर है, कंडक्टर का लेंथ कितना है, एल लेंथ है उसका, और area of cross section A है, तो उसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, ए एल उसका वॉल्यूम हो जाएगा। Just imagine the density of the electrons is N, N density of electron, density of electron is N, then the total number of electrons, then the total number of electrons कितना हो जाएंगे, एन ए एल हो जाएगा टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब बात यह आता है कि टोटल चार्ज कितना होगा, total charge of the conductor will be कितना हो जाएगा, Q equals to हो जाएगा एन ए L E, तो ये हो जाएगा total charge. Okay, total charge हमको पता है क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज से, total charge enclosed by the body is the integral multiple of basic quantum of charge. तो ये क्या है हमारा यहाँ पे बेसिक क्वांटम ऑफ चार्ज, और ये का वैल्यू कितना होता है, E equals to one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, ये वैल्यू याद रखना ऑलवेज। ठीक है, तो ये हमारा चार्ज का वैल्यू आ गया। अभी हम लोग क्या पता है यहाँ पे हमारा Velocity है, ठीक है, हमको टाइम चाहिए क्योंकि I इक्वल्स टू क्या होता है क्यू बाई टी है, तो हमको टाइम चाहिए। तो हमें पता है Velocity जो होता है, Velocity इक्वल्स टू क्या है, displacement by time, displacement by time. तो हम लोग यहाँ पे Velocity को वीडी लिखेंगे, drift Velocity. डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे कितना हो रहा है, एल डिस्प्लेस हो रहा है, तो एल बाई टी, तो डैट इंप्लाइज टी कितना हो जाएगा एल बाई वी डी। सो यहाँ पे टी का भी एक्सप्रेशन आ गया। अब हमारे पास क्यू का एक्सप्रेशन है और टी का एक्सप्रेशन है, हमको क्या चाहिए, आई के साथ वी डी का रिलेशन चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, I equals to Q by T करेंगे और आई इक्वल्स टू क्या कर देंगे, क्यू के जगह पे ये वाले सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, N A L E by T के जगह पे एल बाई वी डी। तो यहाँ पे एल और एल कैंसिल, तो मेरा आई इक्वल्स टू क्या बन गया, N A N A E V D. So that is the relationship between the current and the drift velocity. कितना सिंपल था, इजी है, समझ में आया। पहले कंडक्टर लेना है, एल उसका लेंथ है, ए उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, वी डी drift Velocity है, I amount of current flow कर रहा है, वी डी का expression E E by E E tau by M था, आई का एक्सप्रेशन क्यू बाई टी था, एल ए क्या है उसका वॉल्यूम है, डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन एन है, total number of electrons N A L हो गया, टोटल चार्ज कितना हो गया Q equals to N A L E हो गया। अब यहाँ पे Velocity क्या है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम है, तो V D equals to L by T, T हो गया L by V D, value को सब्स्टिट्यूट कीजिए, ये वाला एक्सप्रेशन मिल गया। अभी अगर हम लोग आई का जो एक्सप्रेशन है और भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं, N A E V D का वैल्यू हमें पता है E M E E tau by M, तो यहाँ पे E E tau by M कर देते हैं, तो आई इक्वल्स टू बन जाएगा N A E square E tau by M. तो ये और एक फॉर्मूला हो गया। So this is all about the relationship between the electric current and the velocity. If you enjoy the video and learn something, then please like the video and share with your friends. And in the next video हम लोग क्या करने वाले हैं, जो series and parallel combination, resistance, Ohm's law, resistivity, सारे चैप्टर्स का पूरा डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं। तो और भी ऐसे वीडियोस class 12 का देखने के लिए कीप वॉचिंग Apna Guruji। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो पे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ाई करते रहिए। और कोई भी दिक्कत वगैरह होता है, कोई भी डाउट्स वगैरह आते हैं तो कमेंट सेक्शन में बेझिझक बताइए, हम उसको सॉल्व करेंगे। Thank you very much, keep watching Apna Guruji।